आध्यात्म और संस्कृति का शहर, भोलेनाथ की नगरी, उत्तर प्रदेश की शान कहे जाने वाला शहर वाराणसी। गंगा किनारे बसा ये शहर दुनिया के खास तीर्थ स्थलों में शामिल है। विश्व की सांस्कृतिक नगरी वाराणसी अपने चारों तरफ अलग-अलग रंगों की चादर ओढ़े हुए है। वाराणसी में आयोजित एसएमई एक्सप्रेस के खास कार्यक्रम में योगी सरकार ने एसएमईज को उत्तर प्रदेश में निवेश की संभावनाओं के बारे में जागरूक किया। प्रदेश सरकार उद्यमी युवाओं को उत्तर प्रदेश में निवेश को बढ़ावा देने की हर संभव कोशिश कर रही है। वाराणसी उद्योग और व्यापार के लिए उत्तम माना जाता है। एसएमईज के लिए यहाँ संभावनाओं की कमी नहीं है। रेशम, सोने और चांदी के तारों वाले जरी का काम, कांच की चूड़ियां और पीतल के काम के लिए आज भी वाराणसी लोगों की पहली पसंद है। यहाँ के कारीगरों की परंपरागत कला और कौशल दुनिया भर में प्रसिद्ध है। वाराणसी आने वाले विदेशी पर्यटक यहाँ रेशमी और जरी के बने कपड़ों को काफी पसंद करते हैं। वाराणसी आधुनिकता के साथ आज भी प्राचीन सभ्यता को समेटे हुए है। यहाँ कच्चे माल की उपलब्धता और कुशल श्रमिकों के कारण लगातार रोजगार के नए विकल्प देखने को मिल रहे हैं।
नमस्कार, जी बिजनेस की खास पेशकश एसएमई एक्सप्रेस यूपी एडिशन में आपका स्वागत है। यूपी में जो नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई है उसमें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पर किस तरह का फोकस है, क्या तवज्जो है, उसको हम चेक करेंगे और कारोबारियों की क्या विश लिस्ट है, वो क्या चाहते हैं, क्या कुछ किया जाए, इसको भी हम एनालाइज करेंगे। आगरा, मुरादाबाद, मेरठ, नोएडा, कानपुर होते हुए हम वाराणसी पहुंच चुके हैं। कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करने के लिए हमारे साथ कई खास मेहमान मौजूद हैं। आइए हम आपसे उनका परिचय कराते हैं। उमेश कुमार सिंह साहब, जॉइंट कमिश्नर इंडस्ट्रीज वाराणसी, सरकार का पक्ष रखेंगे। बैंकिंग पर्सपेक्टिव के लिए हमारे साथ मौजूद हैं केडी गुप्ता साहब, रिप्रेजेंट कर रहे हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को, चीफ मैनेजर हैं, धन्यवाद आपका भी। साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं रजनीश गोयंका साहब, जो कि चेयरमैन हैं एमएसएमई डेवलपमेंट फोरम के। अशोक गुप्ता साहब, founder president Eastern UP Exporters Association. Rajesh Bhatia साहब, chairman Indian Industry Association Varanasi. शुरुआत में हम आप ही के पास आना चाहेंगे, किस तरह से आप इसको देख रहे हैं इस समय जो पूरा सिनेरियो है?
देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी योजनाएं हैं एकदम बढ़िया है, सब सही है, बिल्कुल उद्यमी हित में है। लेकिन वो जब ग्राउंड लेवल पे आती हैं, स्टेट को जो इम्प्लीमेंट करना है उसमें बहुत दिक्कतें हैं।
ये जो बदलाव हो रहे हैं इनको आपने किस रूप में देखा?
अभी अभी यूपी की इंडस्ट्री पॉलिसी आई, एमएसएमई की एक अलग मिनिस्टर मिनिस्ट्री है, उन्होंने अभी तक एमएसएमई को क्या दिया है, एक बड़ी चीज़ बता दें, क्या ले लिया है वो मैं बताना चाह रहा हूँ। सिंगल विंडो की आप रोज़ रोज़ बात करिए, सिंगल विंडो केवल कागज़ पे है, नोटिफि वो नोटिफाइड है लेकिन गजटेड नहीं है।
राइट सर, आपके पास लौटते हैं, ये आपके शुरुआती कमेंट्स रहे, आपके विचार। गोयनका साहब से हम ओपनिंग कमेंट लेते हैं, इंडस्ट्री का थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर हम उसके बाद आते हैं इस तरफ। आपको थोड़ी मध्यम से लंबी अवधि या थोड़ी आगे की रोड मैप किस तरह से दिख रहा है?
मैं कुछ हद तक इनकी समस्याओं से सहमत हूँ, पर मोदी जी के आने के बाद एक सबसे बड़ा परसेप्शन में, सोच में बदलाव आया है। लघु उद्यमियों की तरफ, एमएसएमई की तरफ सरकार का और इन अफसरों का फोकस हुआ है। हम लोग बड़े सेटिस्फाइड हैं। जब तक हम एग्रेसिव नहीं होंगे, जब तक हम कोई इनोवेशन नहीं करेंगे, जब तक हम इच्छा नहीं करेंगे कि हमें लड़के आगे बढ़ना है, तो इसमें थोड़ी सी दोनों चीज़ों को।
जी सर, ओके, राइट। एक और कमेंट गुप्ता जी आपसे ले रहे हैं, फिर हम इधर आ रहे हैं। ये बताइए, ये जो दौर बदल रहा है इसमें टेक्नोलॉजी पे बड़ा जोर दिया जा रहा है।
जो हमारी नई जनरेशन पढ़ी लिखी आ रही है वो हमसे ज़्यादा फोकस्ड है, हमसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है और हमसे कहीं से भी हार्ड वर्किंग में कमी नहीं है। तो फ्यूचर तो बहुत अच्छा लगता है। मेरा मोदी जी से और योगी जी से खाली एक ही प्रार्थना है, उनके विचार बहुत अच्छे हैं, विज़न बहुत अच्छा है और हम लोग बहुत पॉजिटिव हैं। जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं, अगर उसका एक खाली गवर्नमेंट की जितनी मशीनरी है 25% एनर्जी एग्जीक्यूशन पे लगा दें तो बहुत कुछ हम लोग पा जाएंगे।
ओके, राइट sir, right sir. Ease of doing business की जो बात हो रही है या किस प्रकार की योजना है, थोड़ा सा बताएंगे?
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में पिछले वर्षों की अपेक्षा उत्तर प्रदेश और ऊपर पायदान पे चढ़ा है। गोयनका साहब की बात को मैं आगे बढ़ाना चाहता हूं कि सक्रियता आपको दिखानी पड़ेगी। क्या चीज़ें छूट गई हैं वो वास्तव में आप ही बता सकते हैं। पॉलिसी बनाने वाला और ग्राउंड पे जो काम कर रहा है उसमें अंतर यही है कि क्या गैप है कि मुखिया जो हैं उनके उनका विजन स्पष्ट है, चाहे प्रदेश के हों चाहे केंद्र के हों, कि एक ऐसा माहौल हम उत्पन्न करें जिसमें सर्वांगीण विकास हो, सबका विकास हो।
या ये जो सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म की बात है उस पर किस तरह से काम हो रहा है?
हमारा पहले उद्योग विभाग में जाकर रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था, वो ऑनलाइन है उद्योग आधार मेमोरेंडम। इसी प्रकार से प्रदेश सरकार ने अभी यूपीएसआईडीसी के जो लैंड अलॉटमेंट थे उसको ऑनलाइन कर दिया। ये उसमें किसी प्रकार का ऑफिस में मैनुअल कोई प्रक्रिया नहीं पालन करना है। दूसरे और सारे स्कीम गवर्नमेंट की है कि धीरे धीरे सबको ऑनलाइन कर देना है।
समय पर फाइनेंस मिलना, पर्याप्त मात्रा में मिलना, रीजनेबल रेट पर मिलना, उसमें किस तरह से आपने इस रीजन में, इस क्लस्टर में क्या पाया है?
सबसे पहली घटना तो हम लोगों के साथ डिमोनेटाइजेशन की घटना थी।
जो बैंक से रिलेटेड जो घटना है उसी का मैं जिक्र कर रहा हूँ। दूसरी थी जीएसटी की, और तीसरी एक ऑनगोइंग प्रोसेस है जो कि बहुत तेज़ी से चल रही है, that is digitisation. शुरुआत में प्रॉब्लम्स तो बहुत आए, आ भी रहे हैं, लोगों को ट्रांजिशन हो रहा है, जो जीएसटी नहीं भी भरते थे वो जीएसटी भर रहे हैं, प्रॉब्लम्स महसूस हो रही है। डिमोनेटाइजेशन में काफ़ी पैसे बैंक में आए, आने के बाद लोगों का रोटेशन एक बन गया है। पहले लोग पैसा ही जमा नहीं करते थे कभी अकाउंट्स में, अगर आप कैश में काम कर रहे हैं तो एक रोटेशन आ गया है। जब हैंड होल्डिंग की बात होती है, बेसिकली बैंक्स दो ही जगह पर बैंक्स को बोला जाता है जो एक्सपेक्टेशंस है, रेट्स लो रखें और हैंड होल्डिंग करें आप इंडस्ट्री का। हैंड होल्डिंग यहाँ पर क्या है, हैंड होल्डिंग केवल यहाँ पर एक ही सेंस में लोग लेते हैं कि कैसे बिजनेस को ज़्यादा से ज़्यादा फिनांस के साथ क्रेडिट लिंकेज दिया जाए। हम थोड़ा सा इसको बोलेंगे, मैं बोलूँगा कि थोड़ा इसको एक स्टेप हम लोग ऊपर लेके चलें।
एक और पहलू आप बता सकें, फिर हम इधर आते हैं। कोलैटरल फ्री काफ़ी अच्छी योजना है, लेकिन जब हम कारोबारियों से इंटरेक्ट करते हैं वो कह रहे हैं कोलैटरल फ्री अवेल करने के लिए ब्रांच में दिक्कतें होती हैं।
कोलेट्रल बैंक के लिए देखिए, ये कोई लोन देने का कोई बेसिस नहीं होता है। Collateral is always a comfort for us which we never want to take. हम कभी चाहते नहीं है कि, कि किसी को कोलेट्रल हम लें तो कभी हमें कभी इन्फोर्समेंट के लिए इसके लिए जाना पड़े। बेसिकली what we सी, हम क्या देखना चाहते हैं, वाइबिलिटी ऑफ द बिजनेस. अगर वाइबिलिटी ऑफ द बिजनेस कभी हमको संदेहात्मक लगती है या लगती है कि नहीं ये जो कैश फ्लोज दे रहे हैं फ्यूचर कैश फ्लोज इस टाइप से नहीं हो पाएंगे, तो then we insist for some higher quantum of collateral because risk is higher.
Right sir, okay okay.
Otherwise there is no hiccups in giving collateral free loans, we are doing it.
ये ऑटोमेशन या वो टेक्नोलॉजी में अपग्रेड करना या नई तकनीक का इस्तेमाल करना ग्रो करने के लिए भी और सर्वाइव करने के लिए भी, उसमें किस प्रकार की सरकार की तरफ से भी योजनाएं या हैंड होल्डिंग है?
एक स्कीम जो भारत सरकार की क्लस्टर स्कीम थी वो पहले से थी, और अभी यूपी दिवस था 24 जनवरी को, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री जी ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की योजना की घोषणा की है। उत्पाद का, उस विधा का, उस कला का संरक्षण हो, ट्रेनिंग का प्रावधान रखेंगे, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन का प्रावधान रहेगा और क्रेडिट फ्लो का प्रावधान रहेगा। इस तरह का प्रावधान होने जा रहा है ताकि प्रत्येक जनपद जो 75 हमारे ज़िले हैं उसके एक एक प्रोडक्ट को चुन चुन कर उसमें रोजगार का सृजन हो सके, उस विधा को और आगे बढ़ाया जा सके।
ओके गुप्ता जी, आपसे हम समझना चाहेंगे, ये तकनीक नया इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, उसको लेकर आपके कोई सुझाव हैं
मॉनिटरिंग का कोई इंतजाम हो और उसको टैग किया जाए।
और ट्रैक किया जाए सर से एक पहलू हम समझेंगे। आप ये बताइए, मेक इन इंडिया की जो बात हुई या यहाँ पर डोमेस्टिक प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने की, उसमें क्या कुछ और करना चाहिए यहाँ से आगे बढ़ते हुए?
आज के टाइम में इंफ्रास्ट्रक्चर देना सरकार के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत बढ़िया काम हो रहा है, रोड सब जगह बन रही हैं, बिजली ऑलमोस्ट सब जगह है, बहुत बड़ा काम नहीं है कि इंफ्रास्ट्रक्चर ना हो। तो सबसे पहले आप लैंड की व्यवस्था करें।
अगर यूथ को और अपॉर्चुनिटीज देनी है तो इस क्षेत्र को और बढ़ावा देने की आवश्यकता है।
Transforming job seekers to job creator, एंटरप्रेन्योरशिप ही ऐसा ऑल्टरनेटिव है जिससे वो जॉब्स का हम जो क्षेत्र है 80 करोड़ यूथ है इस कंट्री का, उसको अगर हम एब्जॉर्ब करना चाहते हैं तो एंटरप्रेन्योर बनना ज़रूरी है।
जी।
एक आदमी जो एंटरप्रेन्योर बनता है वो पाँच जनों को जॉब देता है।
सर, आपका यूथ को क्या मैसेज है, मतलब उनको आप क्या कहना चाहेंगे, ये जो बात हो रही है इस स्पेस में उन जी
निश्चित तौर पे सरकारी नौकरियाँ सीमित हैं और प्राइवेट नौकरियाँ भी सीमित हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी का जैसे जैसे यूज हो रहा है वहाँ वो कम होती जा रही है नौकरियाँ वहाँ। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ही सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है जिसके आधार पर हम रोज़गार उपलब्ध करा सकते हैं। दूसरा एक मैं उत्तर लैंड बैंक का देना चाहता हूँ कि लैंड बैंक के लिए सरकार गंभीर है। इसमें बनारस स्पेसिफिक बात करेंगे तो ये शहर का जनपद हो गया है। जो इसका देहाती इलाका था वो चंदौली और भदोही दूसरे हो गए, उसमें यूपीएसआईडीसी ने आइडेंटिफाई किया है रामनगर इंडस्ट्रियल एरिया फेज वन के पास में और चुनार के पास, उसका पूरा प्रपोजल बना करके कि कितने रुपए लगेंगे, कितने में अधिग्रहण होगा, डेवलपमेंट होगा, उसका गवर्नमेंट को प्रपोजल जा चुका है। हम लोग इस पे प्रयास कर रहे हैं क्योंकि मुझे मालूम है कि सैकड़ों ऐसे उद्यमी हैं जो ही ज़मीन हमारे पास आएगी वो उस पर इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं।
जी, आपका एक वर्ड, आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
हैंड होल्डिंग के लिए जहाँ तक बैंक से जो एक्सपेक्टेशंस है, हैंड होल्डिंग को हम नेक्स्ट फेज में ले जाना चाहेंगे। जब वो क्रेडिट लिंकेज हमारे साथ हो जाती है, उसके बाद भी एक छोटे से वर्कशॉप की या इंटरेक्शंस की या लगातार कम्युनिकेशंस की ज़रूरत है। हमने देखा है कि प्रमोटर्स जनरली जब फिनांस मिल जाता है उसके बाद बैंक से उतना आना जाना या उतना ज़्यादा उनका कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है। उससे क्या होता ही है कि वो कुछ चीज़ों को कंप्लाई नहीं कर पाते हैं जो कि कंप्लाई वो कर सकते थे।
तो इसी नोट पर हम एक ब्रेक के लिए फिलहाल रुकते हैं। आप देख रहे हैं एसएमई एक्सप्रेस का यूपी एडिशन। आज हम मौजूद हैं वाराणसी में, कई खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, उसके बाद जो हमारे साथ खास कारोबारी आए हैं उनके व्यूज जानेंगे। हम जल्दी हाजिर होते हैं। Welcome back. आप देख रहे हैं एसएमई एक्सप्रेस यूपी एडिशन का वाराणसी राउंड। हमारे साथ कई खास मेहमान मौजूद हैं। हमने विभिन्न पहलुओं को छूने की कोशिश की है और समझने की कि जमीनी हकीकत क्या है और आगे की राह किस तरह की रहनी चाहिए और दिख रही है। आइए अब हम फ्लोर ओपन करते हैं और खास मेहमानों से व्यूज जानते हैं, उनका क्या कहना है।
पूर्वांचल एक बहुत ही पिछड़ा हुआ और गरीब क्षेत्र है। यहाँ पे कोई नया एंटरप्रेन्योर जब आता है, मान लीजिए कि उसके पास सब कुछ अवेलेबल है, लेकिन उसके बावजूद वो इंडस्ट्री लगा पाने में अपने को असमर्थ पाता है। सबसे बड़ा रीज़न है बैंकों से रुपए का लोन का मिलना, क्योंकि गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है कि दो करोड़ तक विदाउट कोलेटरल सिक्योरिटीज़ लोन दिए जाएँ, लेकिन बैंक उन पर कतई अमल नहीं कर रहा है।
कोलेट्रल फ्री लोन्स की जो इशू है, तो बैंक्स तो बढ़ चढ़ के, खासकर हमारा यूनियन बैंक तो छः सात जिलों में लीड बैंक भी है, काफ़ी कोलेट्रल फ्री लोन दिए हैं। लेकिन हाँ, ये एक आप कह सकते हैं कि छोटे क्वांटम के कोलेट्रल फ्री लोन अभी हमारे यहाँ ज़्यादा हुए हैं। और इस केस में अगर कोई दिक्कत है तो हमारे यहाँ जोनल ऑफिस और रीजनल ऑफिस लेवल पर मॉनिटरिंग सेल्स बनी हुई हैं, आप ऐसे केसेस को हमारे पास रेफर कर सकते हैं।
इस उद्योग को बढ़ावा देने के लिए और जिससे रोजगार भी उपलब्ध रहता है, थोड़ा एक गवर्नमेंट की तरफ से विशेष पैकेज देने की आवश्यकता है, जिससे कम से कम यहाँ पर एक बूस्टअप हो और लोगों में उत्साह हो कि हाँ भाई साहब ये उद्योग का विस्तार बढ़े।
एमएसएमई पॉलिसी 2017 हमारी लॉन्च हुई है, अभी उसमें आगे जीओज होंगे तो मूर्त रूप लेगा। उसमें प्रयास ये रखा गया है कि जो नए और छोटे इंटरप्रेन्योर हैं माइक्रो लेवल के, उनके लिए कैसे हम शुरू में सुविधा उपलब्ध कराएं। उसमें इवन प्रोजेक्ट बनाने के लिए सीए को जो पैसा वो खर्च करता है, या फिर टेक्नोलॉजी के लिए, या फिर क्रेडिट के लिए, इन सब चीज़ों के लिए हम स्कीम ला रहे हैं ताकि उसका पैसा शुरू में अनावश्यक जो प्रोजेक्ट शुरू होने के पहले खर्च हो जाता है वो गवर्नमेंट उसको बियर करे। इस तरह की स्कीम उसमें आने जा रहे हैं।
हम लोग को लेबर्स स्किल्ड नहीं मिल पाते हैं, तो जहाँ जो आई टी आईज जो खुले हुए हैं उस पर पढ़ाई वैसी ही हो रही है जो आज से 20 साल पहले हो रही थी। और हर क्षेत्र का एक विशेष कारोबार होता है, जैसे बनारस का विशेष कारोबार काला पंखा है और एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स की फैक्ट्रियाँ हैं। तो यहाँ पे ऐसा कुछ सिस्टम लागू है हर क्लस्टर में कि स्पेशलाइज जो है उसकी पढ़ाई हो, जिससे कि उसको आराम मिल जाए।
बहुत अच्छी स्कीम आ गई है, इट इज़ ऑनलाइन। अब अपना प्रोस्पेक्टस बनाएं, उसकी बाध्यता है कि you should be registered under Factories Act, और उसमें 10% या मैक्सिमम 30 लोगों को आप अपने यहाँ दे सक, आ, आ, ट्रेनिंग पे रख सकते हैं। उसमें सरकार भी पैसा दे रही है।
हम सम्मिलित रूप से, सामूहिक रूप से एक मंच स्थापित करते हैं जो कि सरकार को व्यापारी उद्यमी संबंधित जानकारी देगा और सरकार की बातों को व्यापारी उद्यमियों तक लाएगा। इस प्रकार के आयोग की व्यवस्था की जाए जिसे प्रशासनिक अधिकार भी प्राप्त हो और दोनों के बीच की वो कड़ी साबित होगी तो हमको और अधिक लाभ होगा।
There's a Udyog Bandhu meeting, and across the table dialogue with the uh, industry, and we sort out their problems. All the principal secretaries and heads of the state uh, department in the um, government have been instructed by the Chief Minister to be personally present in that meeting to sort out the problems of the industry.
एक निवेदन करना चाहता हूँ कि माइक्रो इंडस्ट्रीज जो है उसके लिए प्लांट और मशीनरी खरीदने के लिए और सब्सिडी की राशि बढ़ाए।
हमारे स्कीम्स के तहत नहीं तो जो एग्जिस्टिंग मिनिस्ट्रीज अलग मिनिस्ट्रीज हैं उनमें उनमें अगर उसमें अगर कोई स्कीम्स उनके हैं तो वहाँ कैसे उसको लाया जाए। और हम ट्रेड प्रमोशंस काउंसिल्स के साथ, export promotion council of handicrafts है, बाकी सारे ट्रेड प्रमोशन काउंसिल उनके साथ भी हम काम कर रहे हैं, ताकि ये जो क्लस्टर में जहाँ जहाँ भी है तो इनको अगर कोई दिक्कत हो रही है, जैसे अगर जीएसटी में कुछ हो रहा है, बाकी चीज़ों में कुछ हो रही है, दिक्कत हो रही है, तो हम उसको टेकअप कर रहे हैं बाकी मिनिस्ट्री के साथ।
जीएसटी आने के बाद, डिमोनिटाइजेशन होने के बाद से आज उद्योगपतियों में जो लोग गलत काम करते थे उनको धक्का लगा है और सच्चा काम करने वाले लोगों को इसमें राहत मिली है और उनका मनोबल बढ़ा हुआ है।
मैं मानता हूँ कि ये बदलाव जो आ रहे हैं इनका प्रभाव बहुत अच्छा हमें देखने को मिलेगा, तो हमें हतोत्साहित होने की ज़रूरत नहीं है।
थैंक यू वेरी मच. एक फाइनल कमेंट्स लेते हैं, आपसे शुरू करते हैं, फाइनल वर्ड आपसे लेंगे। सर आपका आप बताएँ।
अभी टेक्निकल अपग्रेडेशन की बात बीच में आई थी, मैं आपको बता दूं उत्तर प्रदेश सरकार की भी स्कीम है तकनीकी उन्नयन योजना की, दो लाख रुपए तक का वो देती है टेक्निकल अपग्रेडेशन के लिए।
हम्म
हम लोग पिछले तीन चार साल से डिमांड कर रहे हैं कि आज के टाइम में दो लाख रुपए में कोई अपग्रेडेशन नहीं होता। तो आप अगर कोई योजना बता रहे हो तो उसकी प्रॉपर फंडिंग करो और योजना रिलेवेंट हो। आज दो लाख में कौन सा अपग्रेडेशन हो जाएगा, दो लाख में क्या चीज़ हो जाएगी? तो इतने समय से जो चीज़ चल रही है वो कब ठीक होगी, उससे हम लोग परेशान हैं।
जिनका रिफंड निकल रहा है, जिन्होंने ऑनलाइन अपना रिटर्न दाखिल कर दिया है, उनको तो कम से कम जब तक इनका कंप्यूटर नहीं चल रहा है तब तक नया पैसा, पैसा सरकार के पास नहीं है, उनका सॉफ्टवेयर कम नहीं है, उनसे नया पैसा तो न ले।
right sir,
ये तो हो गया जीएसटी के बारे में। Online should be final date, इतने दिन में ये काम हो जाएगा, टाइम बाउंड हो।
टाइम बाउंड हो जी। हम्म
सच्चाई है कि आधी यूनिट बंद हो गई है ओनली because of China का कम रेट पे आ, माल आना। वहाँ हैवी प्रोडक्शन हो रहा है। जब तक safeguard duty, anti dumping duty, कोई स्मॉल स्केल वाला एंटी डंपिंग ड्यूटी का फॉर्म ही नहीं भर सकता है। It is so complicated. Safeguard duty सरकार इमीडिएट जिन देशों से कि हमारा निर्यात के मुकाबले में आयात बहुत ज़्यादा है, उन देशों के ऊपर कम से कम 20 परसेंट, जब तक कि हमारा उनका बैलेंस ऑफ पेमेंट सही नहीं हो जाता, आ, उस पर import duty impose किया जाए।
उन पहलुओं पर जोर दे। हम्म तो ड्यूटी जी इम्पोज किया जाए उसको। Okay right sir, thank you sir.
एक युवा ने बताया कि उनको टेक्नोलॉजी की नो how चाहिए, किसी ने बताया कि हमें नए हम उद्योग क्या लगा सकते हैं।
मैं फिर यही कहूँगा कि हम कहीं ना कहीं खुद पिछड़ रहे हैं। फंडिंग के लिए 10 लाख से लेके एक करोड़ तक आपको बैंक जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको घर से निकलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एलिजिबल बोरोवर हैं और आप ऑनेस्ट बोरोवर, मैं गारंटी करता हूं आपको घर बैठे हुए आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर हो सकते हैं। तो थोड़ा सा एक कदम आगे चढ़ें। दूसरा ये है कि हम असेंबली का सिस्टम बनाएं। कोई ज़रूरी नहीं है कि चिप्स हम खुद इन प्रोड्यूस करें या कोई भी जितनी भी कंट्रियां हैं, हाँ मैं जितनी भी कंट्रियां हैं जहां से पार्ट्स और जहां से चीज़ें मिलती हैं, फाइनल प्रोडक्ट हम बनाएं।
एक कंप्लीट चेन के साथ करें जी।
तो इन कुछ तरह की टेक्नोलॉजीज को लेके हम आगे बढ़ सकते हैं।
राइट सर,
बैंक के लोगों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेट करें, क्योंकि कई एक स्कीमें आई हैं। अभी सर ने जो एक जीएसटी वाली बात बताई कि जीएसटी के पैसे जो अटक जा रहे हैं, यस, अभी कुछ बैंकों ने एक नई स्कीम लॉन्च की है, बहुत तेज़ी में और जल्दी में लॉन्च की है, क्योंकि लोगों का पैसा फंस जा रहा था।
रिफंड जी, हम्म
उसको फंस जाने के लिए जो वर्किंग कैपिटल इन्हांसमेंट जो हो जा रहा है, सर ने भी जैसा कि बोला, उसके लिए हम लोगों ने एक नई स्कीम भी लॉन्च की है।
जी, हम्म
तो please be more communicative with us.
Right sir,
हम अपनी अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ कर सकते हैं, हम रोजगार बढ़ा सकते हैं, हम निवेश बढ़ा सकते हैं। इसलिए गवर्नमेंट या गवर्नमेंट विभाग या आपको भी ये मानकर चलना होगा कि इसको ही हम बढ़ा करके इस एक अच्छे जो है विकास के पथ पर हम चल सकते हैं। तो मैं आश्वस्त करना चाहता हूँ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के तरफ से कि मानसिकता निश्चित तौर पे धीरे-धीरे बदलती है, वो बदलेगी, क्योंकि ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है। इसमें वही लोग फिर सामने दिखेंगे जो इस पे काम करेगा। आपके भी लेकिन सक्रियता की आवश्यकता है। निश्चित तौर पे ट्रांसपेरेंसी भी आती जाएगी और करप्शन की भी मात्रा निम्नतम होती जाएगी, ये मैं आश्वस्त करना चाहता हूँ। Thank you.
राइट इसी नोट पर आप सभी का शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद, और आपका भी धन्यवाद कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो ये था एसएमई एक्सप्रेस यूपी एडिशन का वाराणसी राउंड। अभी के लिए इतना ही। अब हम आपके समक्ष गोरखपुर में हाजिर होंगे। फिलहाल हमें इजाजत दें, नमस्कार, गुड बाय।